हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। और दोस्तों, आज हम लोग Tense के अंतर्गत कुछ खास Hindi सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट करने जा रहे हैं, तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, मैं आप लोगों को एक एक रूल भी बताऊंगा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। कृपया इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज का पहला सेंटेंस है, आप क्यों मुझसे क्रोधित हैं? तो जैसे आप क्यों खुश हैं, तो वाई आर यू हैप्पी होता है। आप क्यों उदास है, वाई आर यू सैड होता है। तो आप क्यों क्रोधित हैं, वाई आर यू एंग्री, और मुझसे का लिख देंगे विथ मी। तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड आ जाएगा वाई, और यू के साथ आर लगता है तो आर लगा देंगे। Why are you angry with me, why are you angry with me, आप क्यों मुझसे क्रोधित हैं या आप मुझसे क्रोधित क्यों हैं, मैंने कुछ नहीं किया है। तो दोस्तों, यह किस Tense में है? यह है प्रेजेंट परफेक्ट Tense में। किस Tense में है? प्रेजेंट परफेक्ट Tense। और हम लोग कैसे जाने कि यह प्रेजेंट परफेक्ट Tense में है? तो परफेक्ट का मतलब होता है पूर्ण, इसे Hindi में कहते हैं पूर्ण वर्तमान काल, यानी कि वर्तमान समय में जब काम पूरा हो जाता है तो उसे ही हम प्रेजेंट परफेक्ट Tense कहते हैं। जैसे मैं लिख चुका हूँ, आई हैव रिटन, वह जा चुका है, ही हैज गोन, मैं पढ़ चुका हूँ, आई हैव रेड। तो उसी प्रकार यहाँ पर है कि मैंने कुछ नहीं किया है, तो यह नेगेटिव में है, तो यहाँ पर हो जाएगा आई, इसके बाद लिख देंगे हैव, क्योंकि इसमें हैव हैज लगता है। I have not done anything, I have not done anything, मैंने कुछ नहीं किया है। इसे दो तरीके से बना सकते हैं, आप इसे यह भी लिख सकते हैं I have done nothing, I have done nothing, मैंने कुछ नहीं किया है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं सोमवार से अनुपस्थित हूँ। तो यहाँ पर जो है एक टाइम दिया हुआ है कि सोमवार से, तो यह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense में आ जाएगा, यानी कि इसमें आपको हैव बीन हैज बीन लगाना पड़ेगा। जैसे मैं सोमवार से अनुपस्थित रहा हूँ या हूँ, एक ही बात है। तो इसका बनेगा I have been absent, I have been absent सोमवार से, तो यहाँ पर हो जाएगा सिंस मंडे। नेक्स्ट सेंटेंस है, चूंकि तुम बचपन से बदमाश रहे हो, तो यह भी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense में है। बचपन से है यहाँ पर, इस वजह से, जैसे यहाँ पर सोमवार से, उसी प्रकार यहाँ पर बचपन से है। चूंकि तुम बचपन से बदमाश रहे हो, तो चूंकि का एज लिख देंगे, या क्योंकि यदि यहाँ रहेगा तो बिकॉज भी लिख सकते हैं। तो as you have been, you have been naughty भी लिख सकते हैं, या मिसचीवस भी लिख सकते हैं। नॉटी या फिर मिसचीवस मतलब होता है शरारती।
You have been mischievous बचपन से, यानी कि अपने बचपन से, तो सिंस योर चाइल्डहुड या फिर सिंस चाइल्डहुड भी लिख सकते हैं। As you have been naughty since your childhood, मैं सोचता हूं कि किसी दूसरे ने ऐसा नहीं किया है, तो मैं सोचता हूं I think हो जाएगा। I think किसी दूसरे ने ऐसा नहीं किया है, nobody else has done so. मैं सोचता हूं कि किसी दूसरे ने ऐसा नहीं किया है, I think nobody else has done so. आपने यह कैसे सोच लिया है, तो यह भी प्रेजेंट परफेक्ट Tense में है, तो यहाँ पर कैसे है तो हाउ लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपने है, यानी यू के साथ हैव लगता है, तो हैव लगा देंगे। How have you, और सोचना का थिंक होता है तो यहाँ पर वर्ब थ्री थॉट हो जाएगा। How have you thought this, या यहाँ पर आप जो है सो का भी यूज कर सकते हैं कि आपने ऐसा कैसे सोच लिया है। How have you thought so. क्या आप नहीं जानते हैं कि मैं हमेशा नेक रहा हूं, तो क्या आप नहीं जानते हैं, या सिंपल प्रेजेंट Tense में है तो don't you know का भी यूज कर सकते हैं, do you not know भी लिख सकते हैं। Don't you know that मैं हमेशा नेक रहा हूं, तो जैसे वह बीमार रहा है, he has been ill होता है, तो उसी प्रकार मैं हमेशा नेक रहा हूं, I have, और ऑलवेज को बिन से पहले लिखेंगे हमेशा का, I have always been gentle, नेक। Don't you know that I have always been gentle. आपने सुबह से काम क्यों नहीं किया है, तो यह जो है प्रेजेंट परफेक्ट Tense में है, आपने सुबह से काम क्यों नहीं किया है, तो सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है क्यों, तो व्हाई लिखेंगे। Why have you not done work since morning, सुबह से। मेरे पास समय नहीं था इसलिए मैंने काम नहीं किया है, तो यहाँ पर हो जाएगा मेरे पास समय नहीं था, I had no time, मेरे पास समय नहीं था, या I didn't have time भी लिख सकते हैं, I didn't have time, मेरे पास समय नहीं था इसलिए मैंने यह काम नहीं किया है। So I have not done this work.
उसके साथ मेरा संबंध बरसों से अच्छा नहीं रहा है, तो यह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense में है और यह थोड़ा अलग तरीके से बनेगा। उसके साथ मेरा संबंध वर्षों से अच्छा नहीं रहा है, तो मेरा संबंध यानी आई से आपको शुरू करना पड़ेगा। I have not been on good terms, on good terms मतलब होता है अच्छा संबंध। I have not been on good terms उसके साथ, विथ हिम, विथ हिम बरसों से, for years. I have not been on good terms with him for years, उसके साथ मेरा संबंध बरसों से अच्छा नहीं रहा है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का लेसन आप लोगों को अच्छा लगा होगा और इसी तरह से खास अंदाज में इंग्लिश सीखने के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day, enjoy yourself.